बच्चों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं फर्स्ट फ्लाइट बुक की पोएम जिसका नाम है एनिमल्स, जिसे लिखा है वॉल्ट विटमैन ने। और इस पोएम में क्या क्या कहा है वॉल्ट विटमैन ने वो हम डिस्कस करने वाले हैं, मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ आपको। बच्चों, ये पोएम एक छोटा सा पार्ट है, एक्सट्रैक्ट है उस सॉन्ग का जिसका नाम है song of myself in leaves of grass, जहाँ से ये कविता एक्सट्रैक्ट की गई है। यानी कि इस song of myself in leaves of grass से यह पोएम ली गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पोएम। स्टेंजा वन। इस पोएम में पोइट हमें बता रहे हैं कि कैसे वो एनिमल्स को मनुष्यों से ज़्यादा प्रेफर करते हैं, और वो हमें इस पोएम में ये भी बताएंगे कि क्या-क्या ऐसी नेगेटिव क्वालिटीज़ हैं ह्यूमन बीइंग्स में, मनुष्यों में, जो कि उन्हें पसंद नहीं हैं। और जैसे कि एनिमल्स में वो सब चीज़ें, वो सब आदतें, बैड क्वालिटीज़ नहीं हैं, एनिमल्स उन्हें बहुत अच्छे लगते हैं और वो चाहते हैं कि वो एनिमल्स के साथ रहें। तो पोइट पहली तीन लाइंस में, यानी कि I think से लेकर के लॉन्ग एंड लॉन्ग तक में ये कहना चाह रहे हैं कि वो एनिमल्स के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि एनिमल्स काफ़ी शांत, काम, रिलैक्स्ड और सेल्फ कंटेंट रहते हैं और बस वो खुद में ही मस्त रहते हैं और दूसरे जानवरों के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करते जैसे कि ह्यूमंस करते हैं। अपनी छोटी-छोटी बातों को हर किसी से वो शेयर नहीं करते। तो पोइट एनिमल्स को देर देर तक देखते रहते हैं और उनकी क्वालिटीज़ को ह्यूमंस की क्वालिटीज़ के साथ कंपेयर करते रहते हैं। अगर हम नेक्स्ट स्टैंजा की बात करें, दे डू नॉट स्वेट से लेकर ड्यूटी टू गॉड तक, यहाँ पर पोइट कुछ एनिमल्स के फीचर्स के बारे में बता रहे हैं और कह रहे हैं कि एनिमल्स छोटी-छोटी बातों पर रोना धोना नहीं करते, एक दूसरे से कोई चुगली नहीं करते, कंप्लेंट्स नहीं करते जैसे कि मनुष्य करते हैं छोटी-छोटी बातों पर भगवान से कंप्लेन करते हैं। और पोइट ने यह भी कहा है कि अगर एनिमल से कोई गलती हो जाए तो वो उस बात को लेकर रात रात भर जागते नहीं, वो सो जाते हैं, वो बात को भूल जाते हैं। लेकिन मनुष्य जो है वो किसी चीज़ के पीछे पड़ जाए तो उसके पीछे ही पड़ा रहता है, चाहे उसे रातों रातों तक, कई रातों तक सोने को भी ना मिले। और वो हमेशा इसी चिंता में रहता है कि जो मैंने गेन किया है वो मैं खो ना दूं, या कोई भी अगर गलती हो जाती है तो उसके पीछे भी वो अपनी रातों की नींद खो देता है। स्टैंजा तीन में, फिर नेक्स्ट स्टैंजा में नॉट वन से लेकर होल अर्थ तक पोइट हमें कह रहे हैं कि कोई भी जानवर अपने जीवन से असंतुष्ट नहीं होता है, न ही कोई जानवर चीज़ों का मालिक बनने के विषय में पागल होता है। कोई जानवर किसी दूसरे जानवर के सामने घुटने भी नहीं टेकता, ना ही कोई जानवर वर्षों पुराने जीवन जीने वाले, यानी कि जिसके पास बहुत लंबा जीवन होता है, ऐसे लॉन्ग लाइफ एनिमल के आगे भी अपने घुटने नहीं टेकता। यानी कि इस धरती पर सारे जानवर आदरणीय या दुखी नहीं हैं, मतलब सब एक समान हैं, यानी कि एक जैसे ही, उनमें कोई भेदभाव नहीं है। तो पोइट हमें कह रहे हैं कि हम जानवरों से बहुत कुछ सीख सकते हैं कि हमें अपने परिस्थितियों पर नहीं रोना चाहिए, गलत कार्य नहीं करना चाहिए, विलाप नहीं करना चाहिए और ऊंच नीच का भेदभाव जो है वो नहीं रखना चाहिए और हमें भी व्यवहार में अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए। और जैसे कि जानवरों में भौतिक सुखों की लालसा नहीं होती, कोई भी मटेरियलिज्म उनमें नहीं होता, तो वैसा ही मनुष्य में भी होना चाहिए। तो इस तरह से पोइट जो हैं वो हमें एनिमल से बहुत कुछ सीखने के लिए कह रहे हैं कि हम उनकी आदतों से जो हैं बहुत कुछ सीख लें, जो जो उनकी अच्छी आदतें हैं उनको हम भी अपना लें, हम भी अपना रोना धोना छोड़ दें, भगवान को शिकायतें करना छोड़ दें और एनिमल्स की तरह मस्त होकर बिना किसी चिंता के सो जाया करें। और स्टेंजा फोर में यानी कि लास्ट लाइंस में पोइट हैरान हो रहे हैं कि एनिमल्स में ये सब क्वालिटीज़ यानी कि ब्रदरहुड, इनोसेंस, आखिर ये सब गुण एनिमल्स को कहाँ मिले? क्या ऐसा हुआ होगा कि ह्यूमंस जो हैं, मनुष्य, अपनी ये सारी क्वालिटीज़ कहीं पर भूल आए या कहीं पर गिरा दी उन्होंने ये अपनी सारी क्वालिटीज़, अच्छाइयाँ। और बच्चों पोइट इस क्वेश्चन के साथ इस पोएम को ख़त्म कर रहे हैं और हमें ये सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि हमारे पास भी अगर हम गोल्डन डेज में देखें तो ये सब क्वालिटीज़ थी, हम भी ब्रदरहुड की तरह ब्रदरहुड क्वालिटीज़ में रहते थे, एक दूसरे को भाई समझते थे और आज हम अपनी ये क्वालिटीज़ खो चुके हैं और ये सब क्वालिटीज़ एनिमल्स में चली गई हैं। इसलिए पोइट एनिमल्स के साथ रहना अधिक पसंद कर रहे हैं बजाय ह्यूमन बींग्स के। तो बच्चों कैसी लगी आपको ये पोएम? और अगर आपको ऐसी ही और पोएम्स देखनी है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं।